आप ही इस देश को चलाते हो आप ही इस देश को आगे ली जाते हो और आपके खिलाफ साजिश हो रही है आपको ठगा जा रहा है और आपको गुलाम बनाने की कोशिश की जा रही है हमें इस आकरमन को पहचानना पड़ेगा और पूरे देश को मिलकर इसके खिलाफ लड़ना पड़ें पीजेएपी की सरकार में असंग ठिद अर्ध्यवस्ता पर आकरमन किया है और आपको गुलाम बनाने की कोशिश की जा रही है 2008 में जबरदस्त आर्थिक तुफान है पूरी दुनिया में अमरीका में जापान में यॉरॉप में चाइना में सब जगे आया अमरीका के बैंक गिर गये कंपनिया बंद हो गई एक के बाद एक कंपनी की लाइन लगए बंद हो गई येॉरॉप के गिरे मगर हिंदुस्तान को कुछ नहीं हो युपीय की सरकार थी पधन मंत्री जी के पास गया और मैंने उन्से पूछा मनोहन सिंग जी बताईए पूरी दुन्या में आर्थिक नुक्सान हुआ है हिंदुस्तान को कोई असर नहीं हुआ कारण क्या है मनमौन सिंग जी ने का राहूल अगर हिंदुस्तान की अर्ध्व्यवस्ता को समझना चाते हो तो यह समझना हुआ कि हिंदुस्तान में दो अर्ध्व्यवस्ता है पहली संगाठित अर्ध्विवस्ता में बड़ी कमपनिया नाम आप जानते हूँ असंगाठित अर्ध्विवस्ता में किसान, मजदूर, छोटे दुकानदार, मिडल साइज, banas companies जिस दिन तक हिंदूस्तान का असंग अठित सिस्टम मजबूत है उस दिन तक हिंदुस्तान को कोई भी आर्थिक तुफान चूनी समते अब आज के दिन आते हैं पिछले छे साल से बीजीपी की सरकार ने असंग अठित अर्थ्यवस्ता पर आकरम इन किया है तीन बड़े उधारन तो मैं आपको अभी दे देता हूँ नोट बंदी गलत GST और लोकडाउन अब ये मत सोचिए कि लोकडाउन के पीछे सोच नहीं थी ये मत सोचिए कि गलती से आखरी मिनिट पे लोकडाउन कर दिया गया है इन तीनों का लक्ष हमारी informal sector को خतम करने का है प्रदान मंत्री जी को अगर सरकार चलानी है मीडिया की जरूवत है मार्केटिंग की जरूवत है मीडिया और मार्केटिंग 15-20 लोक करते है informal sector में पैसा है लाकों करोड रुपे जिसको ये लोग छूनी सकते हैं इसको ये लोग तोड़ना चाते हैं पैसा लेना चाते हैं इसका नतीज़ा आएगा नतीज़ा ये होगा कि हिंदुस्तान रोजगार पैदा नहीं कर पाएगा क्यों? क्योंकि इन्फॉर्मल सेक्टर 90% से जादा रोजगार देता है जिस दिन इन्फॉर्मल सेक्टर खतम हो गया नच्ट हो गया उस दिन हिंदुस्तान रोजगार पैदा नहीं कर पाएगा आप ही इस देश को चलाते हो आप ही इस देश को आगे ली जाते हो और आपके खिलाफ साजिश हो रही है आपको ठगा जा रहा है और आपको गुलाम बनाने के कोशिश की जा रही है हमें इस आकरमन को पहचानना पड़ेगा और पूरे देश को मिलकर इसके खिलाफ लड़ना पड़ेगा